हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Reliance Jio का ये तीनों जो बैंड आप देख रहे हैं 850 मेगाहर्ट्ज और 1800 मेगाहर्ट्ज और 2300 मेगाहर्ट्ज, ठीक है। ये तीनों बैंड का इंस्टॉलेशन के बारे में हम लोग जानेंगे किस तरह से इंस्टॉलेशन करना चाहिए जियो साइट पे। और और इस वीडियो में हम लोग ये भी जानेंगे कि मतलब अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं जियो में तो आपसे क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है, और आपको क्या आंसर देना है, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और हाँ, अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे चल के मैं आपको जियो के बारे में और आई मीन वीडियो अपलोड करने वाले हैं जो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा इंटरव्यू के लिए भी, और अगर आप जियो में काम कर रहे हैं तो उसके लिए भी आई मीन आपको मदद करेगा। तो चलिए इस वीडियो को पूरा देखिए आप, ठीक है। तो ये जो है इस तरह के देखिए जियो का साइट रहता है, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए एंटीना है आपका, ये आपका Microwave एंटीना है, ठीक है। और एंटीना के पीछे हम लोग आर एच को इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। और ये देखिए जो आपका केबल लेडर है, इस तरह से हम लोग पावर केबल आर एच और सीपरी केबल रूट करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं पूरा। ये देखिए आपका जियो का ओडीसी कैबिनेट है। ओडीसी का मतलब होता है आउटडोर कैबिनेट, ठीक है। और ओडीसी में देखिए यहाँ से जो है केबल एंट्री होता है। यहाँ पे देखिए रॉकस्टेक है, ठीक है। रॉकस्टेक के थ्रू हम लोग केबल को है जो एंट्री करते हैं और अंदर में जो मेरा सीडीयू है और डीसीडीबी है उसमें हम लोग कनेक्ट करते हैं। और यहाँ से जो आपको केबल लेडर पे, ये जो आपका केबल लेडर है, ठीक है, केबल लेडर से आपको अच्छी तरह से आपको जिप टाई यूज करके आपको यहाँ केबल को रूट करना है। फिर यहाँ देखिए आपका यहाँ से आपका जो है टावर का जो लेडर है इस पे आपको रूट करना है। तो आप, आपको अच्छे से जिप टाई आपको यूज करना है, ज़्यादा जिप टाई को आपको टाई नहीं करना, आई मीन टाइट नहीं करना है, नहीं तो आपका फाइबर फॉल्टी भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको रूटिंग के समय एकदम ध्यान देना है। और यहाँ जो आप एंट्री कर रहे हैं तो एंट्री के पहले भी लेबलिंग होना बहुत ज़रूरी है आपका। तो यहाँ पे आपको लेबलिंग ध्यान से करना है, बैंड वाइज और सेक्टर वाइज। आई मीन कौन सा आ, कौन सा टेक्नोलॉजी के लिए कर रहे हैं, 850 4G के लिए कर रहे हैं या 1800 4G के लिए कर रहे हैं या 2300 आपका TDD के लिए कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पे मार्किंग करना है, ठीक है दोस्त। और जैसे ही आप जो है आपका ओडीसी को ओपन करेंगे तो ये आपको यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपका जो है पावर प्लांट का ऊपर आपको ये आपका डीसीडीबी है, डीसीडीबी बॉक्स है, ठीक है। और इसको हम लोग पीडीयू भी बोलते हैं। डीसीडीबी का मतलब बॉक्स हो गया आपका जहाँ से हम लोग डीसी करंट लेते हैं, ठीक है। और पीडीयू का मतलब हो गया आपका पावर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट। तो इसको हम लोग ये जो देख रहे हैं इसको हम लोग एमसीबी बोलते हैं और इसको आप फ्यूज भी बोल सकते हैं, डीसी फ्यूज, ठीक है। तो यहाँ से आपको सभी आरआरयू को पावर देना है, ठीक है। यहाँ से आपको आरआरयू पावर देना है, यहाँ से आपको सीडीयू और जो राउटर आप यूज करते हैं जियो में उसको पावर देना है। तो यहाँ पे जो सीडीयू को जो आप यहाँ से पावर देंगे तो उसके लिए आपको यहाँ यहाँ पर 32 एम्पेयर का एमसीबी यूज करना है।
और राउटर के लिए आपको 6 एम्पेयर के एमसीबी यूज करना है। और सभी आरआरयू के लिए, आई मीन सभी बैंड आरआरयू के लिए, चाहे वो 850 का हो या 1800 का हो या 2300 का हो, सभी के लिए आपको जो है 16 एम्पेयर का एमसीबी यूज करना है। और आपको ध्यान में भी रखना है कि जो आप यहाँ पे ये पीडीयू है इसको आपको ग्राउंडिंग करना बहुत ज़रूरी है। इसको ग्राउंडिंग कीजिए और जो है ये ग्राउंडिंग केबल को नीचे में आपका ग्राउंडिंग बार है उसमें कनेक्ट कीजिए, क्योंकि क्या होता है कभी कभी आपका अगर केबल लूज है, लूज होने के कारण शॉर्ट सर्किट होता है और उससे जो है लीकेज करंट निकलता है, और लीकेज करंट जो होता है दोस्त वो बहुत ही हार्मफुल होता है, आपको डिवाइस को फॉल्टी भी कर सकता है, ठीक है। अगर जब जब आपका यहाँ पे ग्राउंडिंग किया हुआ रहेगा तो आपका जो लीकेज करंट जो है आपका ग्राउंडिंग के थ्रू आपका जो है ग्राउंडिंग बार से थ्रू जो ग्राउंडिंग बार जो आपका अर्थिंग चैम्बर में कनेक्टेड है उसके थ्रू आपको ग्राउंडेड हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपका पावर प्लांट भी सेफ रहेगा और आपका जो यहाँ से जो भी डिवाइस कनेक्टेड है, चाहे आरआरएच हो या राउटर हो या आपका सीडीयू है जिसको आप लोग आरडीयू भी बोलते हैं, ठीक है, वो आपका सेव हो जाएगा, फॉल्टी नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है दोस्त, ठीक है। और हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये देखिए पावर प्लांट है, तो इस तरह का पावर प्लांट यूज किया जाता है जियो में। डेल्टा कंपनी की ये पावर प्लांट है, ठीक है। और ये इस डेल्टा कंपनी के जो पावर प्लांट का कैपेसिटी आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग मैक्सिमम पाँच rectifier, I mean five rectifier module हम यूज कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे दो मॉड्यूल इंस्टॉल किया हुआ है और ये रनिंग में है, आप यहाँ देख सकते हैं। और यहाँ से जो है आपका पाँचों R F I mean rectifier module का यहाँ पे एमसीबी है, ठीक है। तो यहाँ पे दो यहाँ पे इंसर्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे दो ऑन है, बाकी ये तीनों के लिए ऑफ ऑफ है। और ये आपका चार्जिंग पॉइंट है, यहाँ से आप मोबाइल और लैपटॉप चार्ज कर सकते हैं। और ये आपका जो है एसी पैनल है, जो आपका थ्री फेज एसी वायर आता है, थ्री फेज का जो एसी केबल आता है, ठीक है, यहाँ पे आपको कनेक्ट करना और ये जो केबल आपका पावर प्लांट में कनेक्ट होगा। दोस्त रेक्टिफायर मॉडल को हम लोग यूज करते हैं इसलिए क्योंकि रेक्टिफायर मॉडल जो है एसी से डीसी में कन्वर्ट करता है। तो आपको जो है इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि रेक्टिफायर मॉडल को क्यों यूज किया जाता है पावर प्लांट में, तो आपको बोलना है एसी से डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि हम लोग जो भी हार्डवेयर यूज करते हैं, जो भी इक्विपमेंट यूज करते हैं टेलीकॉम सेक्टर में, उसके लिए हम लोग डीसी पावर देते हैं, एसी पावर को हम लोग यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखना है। और ये जो है आपका कंट्रोलर है, देखिए कंट्रोलर से ही आपको जो है यहाँ पे अलार्म सेटिंग वगैरह कर सकते हैं, एलवीडी वगैरह के सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। और इसी से जो है आप पावर प्लांट को कमीशनिंग भी कर सकते हैं कंट्रोलर के माध्यम से भी। यहाँ पे देखिए ऑलरेडी एक लाइन केबल कनेक्टेड है, लेकिन ये लाइन केबल जो है आपका राउटर से आई मीन राउटर से सिंक किया हुआ है, जो आपका सिस्को का राउटर है। तो आप राउटर के माध्यम से रिमोटली आप देख सकते हैं, आई मीन ऑफिस से देख सकते हैं कि आपके पावर प्लांट में कौन सा अलार्म है। यहाँ भी अगर आपका ये रेक्टिफायर आपका फेल हो गया, रनिंग नहीं कर रहा है, तो आपके रेक्टिफायर मॉडल फेलवर का अलार्म आएगा आपके पावर प्लांट में, तो आपको वहाँ पे विजिबल रहेगा, क्योंकि यहाँ से आपको लाइन केबल के थ्रू, लाइन केबल से कनेक्टेड है आपका, यहाँ से आपका राउटर में, तो राउटर के माध्यम से आपको जो भी अलार्म पावर, पावर प्लांट के रिलेटेड जो भी अलार्म आपके साइड पे आएगा वो आपको विजिबल रहेगा रिमोटली, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पे भी देख सकते हैं ये आपका एसी पैनल है और यहाँ से अभी देखिए केबल कनेक्टेड है और ये जो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये प्लस है और ये माइनस है। तो ये जो रेड केबल देख रहे हैं ये बैटरी का है, प्लस केबल है, और ये माइनस केबल जो माइनस केबल जो ब्लैक देख रहे हैं ये आपका इस तरह का बैटरी का है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इस तरह के बैटरी हम लोग यूज करते हैं जियो साइट पे। तो दो तरह के बैटरी हम लोग क्यों यूज करते हैं इसका भी आपको जानकारी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप फ्रेशर इंजीनियर हैं तो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। बैटरी हम लोग इसलिए यूज करते हैं यहाँ पे क्योंकि बैटरी अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी साइट पे नहीं है, आपका मेंस नहीं है साइट पे, ठीक है, तो आपका जो है ये बैटरी के बैकअप से आपकी साइट जो है रन करेगी, आपकी साइट चलती रहेगी। अगर बैटरी आप नहीं रहेगा, यहाँ पे बैटरी अगर आप नहीं रखते हैं, अगर बैटरी यूज नहीं करते हैं तो आपकी मेंस अगर जैसे ही कट होती है तो आपकी साइट डाउन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे बैटरी इसलिए यूज यूज करते हैं ताकि मेंस कट हो जाएगा, फिर भी जो है यहाँ पे आई मीन दो घंटे तीन घंटे तीन घंटे मतलब बैटरी के कैपेसिटी पे आपका बैटरी का आई मीन बैकअप डिपेंड करता है। तो उस तरह से आपका जो है साइट आई मीन रन करते रहेगा। जैसे इलेक्ट्रिसिटी आपका आ गई तो ये बैटरी फिर से आपको चार्ज लेना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और हम लोग जो है डीजी जिसको हम लोग बोलते हैं, जनरेटर भी यूज करते हैं साइड पे, ठीक है। अगर आपका बैटरी डिस्चार्ज हो जाता है, ठीक है, फिर भी अगर मेंस नहीं आती है तो आपका जो है जैसे ही आपका low battery I mean setting करके हम लोग रखते हैं कंट्रोलर में, जैसे लो बैटरी वोल्टेज का अलार्म आएगा तो आपका जो है डीजी ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ये बैटरी फुल चार्ज हो जाता है, ठीक है, फिर से आपका जो है डीजी जो है ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, या जैसे इलेक्ट्रिसिटी आ जाती है तो आपका डीजी जो है ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो वहाँ पे हम लोग जो हम कंट्रोलर में जो कमीशनिंग करते हैं, पावर प्लांट का जो कमीशनिंग करते हैं, उसमें हम लोग पूरा सेटिंग करके रखते हैं, ठीक है, कितना बैकअप होना होना चाहिए, कितने आवर का बैकअप है, और कब जो है डीजी को स्टार्ट होना है और कब डीजी को है बंद होना है, ठीक है। इस तरह से पूरा से हम लोग बैकअप करके रखते हैं, I mean I mean Excel में सेटिंग करके रखते हैं। और यहाँ से जैसे मैंने आपको बताया था कि कंट्रोलर में देखिए जो पावर प्लांट का कंट्रोलर है उसमें देखिए लाइन केबल कनेक्टेड है, तो ये लाइन केबल है, ठीक है, और ये लाइन केबल देखिए आपका राउटर में कनेक्टेड है, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे आई मीन अलार्म क्रिएट होता है, जो भी अलार्म जनरेट होता है, तो यहाँ से राउटर के माध्यम से आप रिमोटली देख सकते हैं कि इस साइड पे क्या अलार्म है, इस पावर प्लांट में क्या अलार्म है। और ये देखिए जो ग्राउंडिंग है, ये सभी ग्राउंडिंग का आपको ये देखिए ग्राउंडिंग बार है, ठीक है, इसमें आपको जो है कनेक्ट करना है और अच्छे से आपको टाइट करना है, लूज नहीं रखना है। अगर लूज रखेंगे तो आपके ग्राउंडिंग का मतलब नहीं होगा, ठीक है। बैटरी को भी ग्राउंडिंग करना है आपको पीछे से, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे देखिए ये भी ग्राउंडिंग बार है, जो भी यहाँ पे इस रैक में, ठीक है, जो भी आपका हार्डवेयर है, जो भी इक्विपमेंट इंस्टॉल किया हुआ है, सभी को ग्राउंडिंग कीजिए, ठीक है, और यहाँ से यहाँ पे कनेक्ट कर दीजिए।
तो ग्राउंडिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। ये देखिए आपका, हाँ, यहाँ पे इस तरह से अगर पूरा ओपन करेंगे तो आपको लेफ्ट साइड में आपको पावर प्लांट दिखेगा और राइट साइड में आपको ये रैक दिखेगा जहाँ पे आप सीडीयू इंस्टॉल कर सकते हैं, राउटर वगैरह इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका डीसीडीबी हो गया और ये भी डीसीडीबी आपका हो गया, आई मीन इस रैक का, और ये डीसीडीबी हो गया पावर प्लांट के ऊपर का, ठीक है। तो ये पावर प्लांट है आपका और ये आपका बैटरी हो गया और यहाँ पे ग्राउंडेड किया हुआ है और ये आपका जो है यहाँ पे देखिए आपका सीडीयू हो गया और इसको आप लोग आर आर डी यू भी बोल सकते हैं। आर डी यू का मतलब होता है रैपिड डिप्लॉयमेंट यूनिट और सी डी यू का मतलब होता है कैबिनेट डिजिटल यूनिट, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान में रखना है क्योंकि आपको इंटरव्यू में पूछ सकते हैं कि what is R D U and what is C D U and what is difference in between both, तो आप इस तरह से पूछ सकते हैं। और आर डी यू के देखिए ग्राउंडिंग यहाँ पे करना है और जो अरेस्टर आप यूज कर रहे हैं जीपीएस में, ठीक है, तो वो जीपीएस को, जीपीएस अरेस्टर को मैं यहाँ पे आपको ग्राउंडिंग करना है। तो दोस्त ये जो आप देख रहे हैं ये जो सीडीयू है, जो है ये जो सीडीयू जो आपको जो है ना आपको 5G तक सपोर्ट करेगा। जो मैंने आपकी पिछला वीडियो बताया था, जो वो जो सीडीयू था उसमें जो हम लोग कार्ड इंसर्ट करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एल सी सी टू कार्ड के जगह हम लोग जो L nine C A card I mean insert करते हैं। L nine C A card जो है उसमें सिक्स ऑप्टिकल पोर्ट रहता है, ठीक है, टोटल सपोर्ट करता है और वो 5G के लिए यूज नहीं कर सकते हैं उसको हम लोग, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका 850 मेगाहर्ट्ज के ये देखिए यहाँ पे है, ये जो 3 पॉइंट शो किया हुआ है ये 850, 850 के लिए है और यहाँ पे 2 पॉइंट शो किया हुआ है ये आपका 1800 के लिए सिंगल है, तो आपका ये जो है 2300 के लिए और ये आपका 5G के लिए फ्यूचर के लिए है, ठीक है। तो एल सी सी टू कार्ड जो है आपका five G I mean support करता है। इस आई मीन इस तरह के सी डी यू में, इस तरह का आर डी यू में आप ये फुल कार्ड जो आपका L C C two full card है और L M D one full card ये इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन जो मैंने पिछला वीडियो आपको बताया था उस, उस सी डी यू में हम लोग यहाँ पे ओमा कार्ड इंसर्ट करते हैं एल एम डी के जगह और एल सी सी टू के जगह हम लोग L nine C A card I mean insert करते हैं। तो वो आपका जो वो जो कार्ड है आपका एल नाइन सी ए और ओमा कार्ड, उसको हम लोग हाफ कार्ड बोलते हैं, ठीक है, और इसको हम लोग बोलते हैं फुल कार्ड, क्योंकि ये देखिए पूरा मतलब स्लॉट में ये पूरा आपका सी डी यू में इंस्टॉल किया हुआ। तो आप ये सी डी यू में देख सकते हैं कितने स्लॉट हैं, तो वन टू थ्री फोर, तो ये आप, आपसे इंटरव्यू में पूछ सकता है, ठीक है। और यहाँ पे कितने फैन है, वन एंड टू, ठीक है, और ये पावर कनेक्टर है और इसको हम ग्राउंडिंग किए हुए हैं, ठीक है। अब अगर आपको लगता है कि one more I mean L C C two card आपको इंस्टॉल करना है यहाँ पे, तो इस ये जो डम्मी, डम्मी आई मीन प्लेट है, ये जो डम्मी है इसको आप रिमूव कीजिए और यहाँ पे एल सी टू कार्ड को इंसर्ट कीजिए। आपको और लगता है एक और करना है तो यहाँ पे भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये L M D one card है दोस्त, इसी से आपको एल एम टी पोर्ट से आपको लॉगिन करना है, इस, इसी से आपको एल एम टी पोर्ट के माध्यम से ही आपको ट्रबल शूटिंग करना है, सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, जो भी करना आपको एल एम डी वन कार्ड से ही करना है। और एल एम डी वन कार्ड में ही आपको बैकहोल केबल यहाँ पे कनेक्ट करना है। और ये आपका देखिए जी पी एस केबल है, जिसको हम लोग जी एन एस केबल भी बोलते हैं, ठीक है, ये करना है। तो इसके रिलेटेड आपका इस सी डी यू के रिलेटेड आपको इंटरव्यू में बहुत सा क्वेश्चन पूछ सकता है। आपको पूछ सकता है कि सी डी यू में कितने स्लॉट है, तो आपको चार बताना है। सी डी यू में कितने फैन हम लोग यूज करते हैं, तो दो फैन यूज करते हैं, ठीक है। सी डी यू में हम लोग कौन सा कार्ड इंसर्ट करते हैं, कर सकते हैं, आ, करते हैं हम लोग आर आर एच के लिए, आर आर एच सिंक करने के लिए, तो L C, L C C two card. C D U में कौन सा मेन कंट्रोलर कार्ड है, तो आपका L M D one card main controller card है। इसी से आई मीन हम लोग सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं, ट्रबल शूटिंग सब कुछ करते हैं, ठीक है। L C C two card में कितने ऑप्टिकल पोर्ट है, तो आप देख सकते हैं three, three six and three nine and three twelve, तो ट्वेल्व ऑप्टिकल पोर्ट है। ये सब चीज़ें आपको जो है इंटरव्यू में पूछ सकता है, एकदम से आपको नोट करके रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है। और ये देखिए आपका जो है ऑप्टिकल, ऑप्टिकल गाइड है, यहाँ से आप ये देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको इसी तरह से, इसी के माध्यम से आपको ऑप्टिकल केबल को, जिसको हम लोग सिपरी केबल बोलते हैं, इसको रूट करते हैं, ठीक है। और इसके डिटेल में हम लोग जानते हैं अच्छे से। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए आपको एकदम से अच्छा से दिख रहा होगा। ये देखिए आपका फैन कार्ड है, जिसको हम लोग F N M C four C बोलते हैं, ठीक है। और ये आपका है जो एल सी सी टू कार्ड है, और ये आपका एल एम डी वन कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ जो भी केबल आपका आई मीन आर एच से आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको बताता हूँ कैसे करना है। यहाँ देखिए थ्री पॉइंट है, यहाँ पे भी थ्री है, यहाँ पे भी थ्री है, तो थ्री का मतलब हुआ आपका एट फिफ्टी। यहाँ पे टू है, टू है, टू है, टू का मतलब हो गया आपका एटीन हंड्रेड। यहाँ सिंगल है तो सिंगल का मतलब हो गया आपका ट्वेंटी थ्री हंड्रेड। और ये फोर टाइम ये तो आपका फाइव जी के लिए है, ठीक है, फाइव जी के लिए, तो इसको आपको रहने दीजिए, ये फ्यूचर के लिए यूज करेगा। तो यहाँ पे देखिए ब्लू है और ये रेड है, ग्रीन है, तो ब्लू का मतलब हो गया आपका अल्फा, रेड का मतलब हो गया आपका बीटा, एंड ग्रीन के मतलब हो गया आपका गामा। तो क्या ये हो गया आपका alpha beta gamma, alpha beta gamma, alpha beta gamma, और यहाँ पे भी अल्फा बीटा गामा। आप इसको इस माध्यम से समझ सकते हैं, फर्स्ट सेक्टर, सेकेंड सेक्टर और थर्ड सेक्टर। यहाँ पे भी देख सकते हैं एफ डी डी, ये आपका जो है एट फिफ्टी जो है F D D four G के लिए जो जी यूज करता है, ये एट फिफ्टी है, यहाँ सेवन हंड्रेड भी है। और ये एफ डी डी जो आपका फोर जी के लिए है एटीन हंड्रेड बैंड पे आपका चल रहा है, और ये आपका टू पॉइंट थ्री, मतलब आपको टू नहीं दिख रहा है तो ये टू पॉइंट थ्री जी है, मतलब तेईस सौ जो आपका फोर जी टी डी डी के लिए आई मीन यूज करता है जी यहाँ से, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान देना, ध्यान देना है। और जो यहाँ पे तीन बार देखिए ब्लू, ब्लू यहाँ पे है, तो इसी तरह से आपको तीन बार यहाँ पे टेप को लेवल करना है आपको सिपरी केबल पे, ठीक है। तो इसी तरह से आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये, ये थ्री पॉइंट है तो आपको एटीन हंड्रेड वाले केबल यहाँ पे कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो आपका जो है स्वैप हो जाएगा और आप, आपका सेक्टर इनेबल नहीं होगा, आपका जो टेक्नोलॉजी है, आपका जो एटीन हंड्रेड पे जो आपको फोर जी चल रहा है वो आपको ऑन एयर नहीं होगा, तो आपको दिक्कत हो जाएगी।
और ये देखिए जो ये आपका जो है अलार्म केबल है, इस इस अलार्म केबल को आप इंफ्रा से अलार्म दे सकते हैं, इंफ्रा को अलार्म दे सकते हैं। और यहाँ से देखिए एल एम टी पोर्ट यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए वन जी आपका बैकहोल केबल जो राउटर से आता है आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। और ये टेन जी ये भी बैकहोल पोर्ट है, ये फ्यूचर के लिए जो आपका जब जब आपका फाइव जी इस सी डी से रन करेगा तो आपका फिर बैकहोल केबल को आपको यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा। और ये जो है आपका जी पी एस का केबल है, ठीक है, जीपीएस केबल का यहाँ पे आपको कनेक्ट करना है। ये इसका जो पोर्ट का नाम है यहाँ पे देख सकते हैं जी एन एस एस, ठीक है। इस तरह से आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। फिर आपका यहाँ पे देख सकते हैं ये सी डी यू को यहाँ से हम लोग पावर देते हैं। ये देखिए पावर कनेक्टर है और ये पावर केबल है। यहाँ से आपको जो है ग्राउंडिंग करना है सी डी यू को, जिसको आप लोग आर डी यू भी बोलते हैं। और ये जो आपका जीपीएस केबल जो आपका सी डी यू में जाके कनेक्ट हुआ है, और ये अरेस्टर है आपका जीपीएस का, और ये जीपीएस केबल जो है आपका जीपीएस के एंटीना में कनेक्ट होगा। और जीपीएस को आपको ग्राउंडिंग भी करना है, और जो ग्राउंडिंग करेंगे उस पर आपको लेबलिंग भी करना है टेप के थ्रू, ठीक है। तो आपको ये सब चीज़ें ध्यान में रखना है। और ये आपका जो है ग्राउंडिंग वार है, ठीक है, या एम ई टी कर सकते हैं, एम ई टी या बोल सकते हैं मेन अर्थिंग टर्मिनल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये जो अरेस्टर का ग्राउंडिंग किया हुआ है, और ये जो है आपका आर डी यू का किया हुआ है, ये आपका जो है राउटर का है, ठीक है। इस तरह से सभी जितने भी आप आपके इक्विपमेंट रैक में है सभी को ग्राउंडिंग कीजिए और यहाँ पे कनेक्ट कीजिए, ठीक है। और ग्राउंडिंग को अच्छी तरह से इसका जो है आ, इसका जो है नट है अच्छी तरह से इसको टाइट करना है। आप यहाँ पे देखिए दोस्त, इस तरह के हम लोग आर आर जो है इंस्टॉल करते हैं jio tower पे। तो ये जो है आर एच आपका है 815 मेगाहर्ट्ज 4G के लिए है। आप यहाँ पे देख सकते हैं 850 मेगाहर्ट्ज हम कैसे बोल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन बार टेप किया हुआ है। अगर कहीं भी आपको तीन बार टेप किया हुआ मिल जाए अगर जंपर के ऊपर, तो आप समझ जाइए कि ये 850 मेगाहर्ट्ज 4G के लिए चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए तीन बार टेप किया हुआ है आपका जंपर पे, यहाँ तीन बार किया हुआ है और यहाँ पे भी तीन बार किया हुआ है, ठीक है। तो तीन बार किया हुआ है तो इससे तो पता चल जाएगा आपको कि 850 मेगाहर्ट्ज है। और ये आपका जो कलर कलर से आपको पता चल जाएगा कौन सा कौन सा सेक्टर का है। तो आपका ब्लू है जो आपका अल्फा सेक्टर है, और ये रेड है जो आपका बीटा है, और ये ग्रीन है जो आपका गामा है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट सेक्टर अल्फा, और ये सेकंड सेक्टर बीटा, और ये थर्ड सेक्टर आपका हो गया गामा। तो इस तरह से जो है हम लोग मतलब लेबलिंग के थ्रू हम लोग पहचान जाएंगे कौन सा सेक्टर है और कौन सा बैंड है, ठीक है दोस्त। फिर देखिए 1800 का भी हम वो लोग उसी तरह से पहचानेंगे। देखिए दो बार अगर आपको टेप यहाँ पे दिख जाता है जंपर के ऊपर तो समझ जाइए कि 1800 है, ठीक है।
और कलर वाइज अब आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा सेक्टर है। ये देखिए ब्लू है अल्फा, रेड है आपका बीटा, और ये आपका हो गया ग्रीन है गामा। तो अल्फा बीटा गामा, ठीक है। इस तरह से आप आई मीन आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये एंटीना जो है आपका आर आर एच में कनेक्ट होगा, ठीक है। ये भी एंटीना आपका आर आर एच में कनेक्ट होगा, ये आपका आर आर एच है। तो ये मत समझिएगा, मैं आपको लेबलिंग के माध्यम से समझाया कि कैसे आप सेक्टर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्त। ये आपका हो गया 2300 मेगाहर्ट्ज 4G TDD Jio का। यहाँ से देखिए सिंगल टैप है, तो सिंगल टैप का मतलब समझिए कि 2300 मेगाहर्ट्ज चल रहा है। ये देखिए रेड आपका सिंग, सिंगल टैप है और यहाँ पे ग्रीन देखिए सिंगल टैप है। तो ब्लू का सिंगल टैप का मतलब हो गया आपका ये अल्फा, और रेड हो गया आपका बीटा, और ग्रीन हो गया गामा। तो ये हो गया अल्फा बीटा गामा, सॉरी ये हो गया आपका अल्फा बीटा एंड गामा। तो इस तरह से हम 2300 जो मेगाहर्ट्ज 4G TDD है, इस तरह से हम सेक्टर को पहचान सकते हैं, ठीक है, जम्फर लेवल के माध्यम से। और अब ये रह गया आपका टावर व्यू, ठीक है। तो टावर व्यू पे आपको जीपीएस को इंस्टॉल करना है, ठीक है। और जीपीएस को ध्यान दीजिएगा कि जहाँ पे भी इंस्टॉल कर रहे हैं तो जीपीएस के ऊपर में कुछ होना नहीं चाहिए, जीपीएस को जो है स्काई विजिबल होना चाहिए, ठीक है। अगर जीपीएस को यहाँ पे लगता है कि आपको यहाँ पे स्काई विजिबल नहीं है तो टावर टॉप पे इंस्टॉल कर सकते हैं, नहीं तो आप शेल्टर के साइड में भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। जीपीएस का ऐसा ज़रूरी नहीं है कि टावर टॉप पे ही इंस्टॉल करना है। जीपीएस अगर यहाँ पे लगता है कि आपको यहाँ से विजिबल है तो यहाँ पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। अगर विजिबल नहीं रहेगा, अगर ऊपर में जीपीएस के ऊपर में कुछ है, जीपीएस के एंटीना के ऊपर में कुछ है, तो आपके जीपीएस में अलार्म आएगा। तो ये चीज़ें आपको एकदम ध्यान में रखना है। तो दोस्त ये रहा आपका तीनों बैंड के बारे में, 850, 1800 और 2300 मेगाहर्ट्ज बैंड के बारे में। जियो दोस्त आजकल ओनली 4G यूज करता है और 4G पे ही कॉल भी आपका यूज कर रहा है। जियो आपका 2G 3G use नहीं करता है, तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और इंटरव्यू में यही सब क्वेश्चन आपसे पूछेगा जो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो इसको क्या करना है, आपको एक नोट्स लेकर आपको उसमें आंसर क्वेश्चन खुद से तैयार कर लेना है इस वीडियो को देखकर। और अगर इंटरव्यू में जाते हैं तो आपको एकदम उससे यही सब क्वेश्चन पूछेगा और आप इजी से उसका आंसर दे सकते हैं। तो आई होप ये भी वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कुछ पूछिए अगर पूछना चाहते हैं तो। तो फिर मिलते हैं दोस्त अच्छे वीडियो के साथ। तो जब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.